हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to Disha classes. तो जैसे कि आपको पता ही, हम राजस्थान बजट के सवाल कर रहे थे, उसी श्रृंखला में हमने Test Series स्टार्ट की थी। तो आज हमारा ये तीसरा टेस्ट है, इससे पहले हम दो टेस्ट कर चुके हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल देखिए, चंबल भीलवाड़ा पेयजल परियोजना के किस चरण में भीलवाड़ा जिले को जलापूर्ति का लक्ष्य रखा गया है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है हमारा, वो आप लोगों में से काफ़ी सारे स्टूडेंट ने गैस कर लिया होगा। और यहाँ पे जो हमारा सही आंसर है वो है द्वितीय चरण, यानी कि B is the correct answer. दूसरी चीज़ ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है द्वितीय चरण। अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि प्रथम चरण के बारे में, तो आप ध्यान रखें प्रथम चरण में राजसमंद, भीम और देवगढ़ आएंगे और भीलवाड़ा को द्वितीय चरण में रखा गया है। ठीक है, क्लियर हो गया आप लोगों को? ये द्वितीय चरण है, पहले चरण में राजसमंद, भीम और देवगढ़। चलिए अगला सवाल करते हैं हम लोग। अगला सवाल है हमारा, पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना से कितने जिले लाभान्वित होंगे? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है तेरह जिले, यानी कि D is the correct answer. D is the correct answer. पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना से तेरह जिले लाभान्वित होंगे। अगली जो Test Series होंगी उनमें नाम भी मिल जाएंगे आपको, तो आपको ये जितनी भी Test Series है वो कंटिन्यू रखनी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा, राजस्थान सरकार ने बजट में कितने वर्षों की ऊर्जा नीति घोषित की है? ठीक है, राजस्थान सरकार बजट घोषित करता है तो उसमें ऊर्जा नीति, ऊर्जा से रिलेटेड सवाल सभी उसके अंदर होते हैं। तो आपका जो ये सवाल है इसके अंदर इसका जो सही आंसर है वह है तीस वर्ष की। तो सही आंसर है सी, तीस वर्ष। तीस वर्ष में कब से कब तक? दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार पचास। ठीक है, तो ये भी ध्यान में रखना। चलिए अगला सवाल करते हैं हम लोग। राजस्थान सौर ऊर्जा नीति किस वर्ष जारी की गई थी? सीधा सा सवाल है, तो इसका जो आंसर है वह है सी, दो हज़ार ग्यारह के अंदर। और कितनी? पाँच हज़ार दो मेगावाट। ठीक है, पाँच हज़ार दो मेगावाट। तो आपको ये भी ध्यान में रखना है, पाँच हज़ार दो मेगावाट। और ये जितने भी आंकड़े होते हैं ये दिसंबर दो हज़ार बीस तक के आंकड़े होते हैं, ये भी स्पेशल चीज़ है, आपको ध्यान में रखनी है। अगला सवाल देखिए, राजस्थान पवन ऊर्जा नीति किस वर्ष जारी की गई थी? तो पहले जो सवाल था वो था सौर ऊर्जा का, अब है पवन ऊर्जा का। तो सही जो आंसर है इसका हमारा कि भाई ये जो इसका सही आंसर हमारा है दो हज़ार बारह, C is the correct answer. और इसके अंदर आपको ध्यान में रखना है four three three seven megawatt, और ये भी जो आंकड़ा है वो दिसंबर दो हज़ार बीस का लिया गया है। अगला सवाल देखिए, पद्मश्री कैलाश सांखला स्मृति वन किस स्थान पर बनाया जा रहा है? ठीक है, पद्मश्री जो है कैलाश सांखला जिनको पद्मश्री अवार्ड मिला है, उनके नाम पर जो वन है वो कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो वो बनाया जा रहा है आपके जोधपुर के अंदर। ठीक है, B is the correct answer. आठ मील की जगह पर इसको पूरा विकसित किया जाएगा। अगला देखिए, बजट भाषण में माननीय मुख्यमंत्री जी ने ढोला मारू टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स, जो आप लोगों को ढोला मारू की कहानी मैंने राजस्थान आर्ट एंड कल्चर में भी पढ़ाई थी, तो उसी के नाम पर इसका निर्माण किया जा रहा है। तो ये किस शहर में प्रस्तावित किया गया है? तो इसका जो सही जवाब है वो है ए, जैसलमेर। और आपको वैसे काफ़ी सारों को जिन्होंने राजस्थान आर्ट एंड कल्चर सही से पढ़ा वो समझ भी गए होंगे। ढोला मारू की कहानी की बात आएगी तो ज़्यादातर जोधपुर और जैसलमेर दोनों ऑप्शन में तो कन्फ्यूजन क्रिएट होता है, बट यहाँ पर सही आंसर है जैसलमेर। अगला देखिए, प्रशासन शहरों के संग अभियान कब प्रारंभ होने का उल्लेख बजट भाषण में किया गया है? प्रशासन शहरों के संग, तो जो सही आंसर है उसका वो है हमारा बी, दो अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस। एक चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है, कांग्रेस की सरकार के अंदर ज़्यादातर जितने भी आप देखेंगे आ, कुछ अभियान है, जो भी चीज़ें हैं वो तीन नामों पे आपको अक्सर मिलेंगी, हमेशा नहीं। दो अक्टूबर गांधी जयंती, राजीव गांधी की जयंती और इंदिरा गांधी जयंती, ये तीनों आपको ध्यान में रखना है। तो ये सवाल जो है इसी तरह से कई बार पूछे जाते हैं, तो अलग अलग गवर्नमेंट्स में अलग अलग कुछ निर्धारित तारीखें होती है, उस पर वो लोग ऑर्गेनाइज करते हैं चीज़ें। अगला सवाल देखिए, पर्यटन क्षेत्र में कोरोना महामारी के कारण आए मंदी को दूर करने के लिए, ठीक है, पर्यटन विकास कोष को कितनी राशि जो है आवंटित की गई है? तो कितनी धनराशि आवंटित की गई है? इसका जो सही आंसर है वो है पाँच सौ करोड़, यानी कि C is the correct answer. Next देखिए, अगला सवाल है, राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? ठीक है, राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना, तो जो सही आंसर है इसका वो है हमारा ए, दो हज़ार चौदह। तो A is the correct answer. अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है हमारा राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना की, पहला सवाल तो यही था कि कब प्रारंभ की गई थी। अगला सवाल देखिए क्या है, राजस्थान निवेश प्रोत्साहन योजना की अंतिम समय सीमा क्या निर्धारित की गई है? ठीक है, अंतिम, तो इसका जो सही आंसर है वो है सी। ठीक है, C is the correct answer, इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस। तो ये आपकी जो Test Series है उसी श्रृंखला में सवाल थे, आप लोगों के लिए कंफर्ट रहे इसलिए लास्ट में आंसर की भी दे दिए, और ये बिल्कुल ऑथेंटिक है, आंसर आपको कहीं और चेक करने की ज़रूरत नहीं है, सारे साइट से उठाए हुए आंकड़े हैं, आर्थिक समीक्षा से ही लिए हुए हैं, तो आप लोग इसको ज़रूर देखें। आप लोग यूट्यूब पे इसको पूरा देखा करिए, आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्लस यहाँ पर जो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है वो भी नंबर भी दे रखे हैं, और क्लास का जो आपको टेलीग्राम बनाया था उसके थ्रू भी आपको जानकारी और पी डी एफ मिल जाएगी वहाँ पर। तो इन दोनों को आप देखें, वीडियोस को पूरा देखें, होपफुल आपके अपकमिंग Exams के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रहेंगे। Thank you.